आज मैं बनावांगी चार देनाल खानवाला हलका फुलका जा नाश्ता चॉला दे बहुत ही वदिया कुरकुरे पकॉड़े सत शिरे अकाल जी पंजाबी वेग मसाला विश्त अड़ा स्वागत है कुरकुरे पकॉड़े बनावासते मैं थे एक काप चॉला नू चंगी तरा चार पंज़वारी पानी बदल बदल के तोके तैक अंड़े प्योंके राख देतता सी येह पाणै के चौल पिल गए ने जल जोड़ने मदिया फौल गएने भी पाणिंडे जैडे पानी चौल पिल जार पिज्व बादागे तो पादगे, आसक्ट रेसिपी वास एंप कोई भी चौल ले सकते हं जडे तो अरिकोल कार चो होन, दोड़े वाले छोटे वाले भासमत ज़्यादा नहीं पाना तेहुन्य चोलानू आप्मा ग्राइड कारगे ना पतला पेस्ट बना लेगे हैं चोला वेच दो तो तेन वड़ेचल मच पानी पाके तेमेना ग्राइड कार लेए त्या देखो एसरा पेस्ट बन गये हैं नाली आप्मा लमांगे थे दो वड्डे3 4 ज़िखे इस दे उबलीयोए आलू, दो हरिया मिर्चाह, ते एक ।टेड़ इंच अदरक। वेखें उबलीयोए आलू, हरिया मिर्चाह और अदरक। याणि यानिके तिन्ना चीज़ाह नूँ छोटड़ होड़ा बीच काट लेए। तेहुने कटियाँ भाला अर्फ यहां हर्या अंध्रख और आल्लू आं आपना चौलाँ वाले पेस्ट दे नाल ही, मिक्सेर दें ग््राइडर जाड़ दे विच पादो आंगे तेजेवीच पागे, फोगे आपना आनू ग्राइड करके नदा भी पेस्ट बनाले नाए ते देखो जी सार यह चीजा नू ग्राइंड करन तो बाद ना ऐस ना दा गाळा पेस्ट बन जाएगा ते जे एक वार च ना पीसे आवे ना तुछी दो वार च भी पीस साग देओ ते यहां फिर जे तो अड़ा ग्राइंडर जार छोटा है ना ते पहला चॉला नू पीसके ते बाद वीचे सब नू कठा कर लो ते ग्राइंडर जार चो ना सारे पेस्ट नू कड़के मैं एक मिक्सिंग बाउल चुपा लिया है ते हुने देविच पावांगे छोटा चम्मच जीरा एक छोटा चम्मच रेड चिली फ्लेक्स ते पॉना छोटा चम्मच चड़ा है लून भी पादवांगे लून तुसे आपने टेस्टे मुताबिक पासाग देओ ते नाली देविच पादवांगे कट्या होया हरा तनिया ते बस हुने सारी चीजा नूना अपमा चंगीत्रा मिक्स कर दो दो बाद नूना अपमा पेस्ट जड़ा एको डारेक्शन दो नूना मेरे 10 तरीक्यानल तोसी मतलब दोना नू मिक्स करके मेरे 10 तरीक्यानल रसीपी बनाओ यानि के चॉल आधे कुरकुरे पकोड़े बनाओ तो लू पिसांदान गे ते या लो जी या पेस्ट नूना में एको पासे लगाता चलांदे होया दो मिन तक फैंट ले हैं तेदी कंसिस्टेंसी भी देखो दूसी एनी गाड़ी होनी चाहिए दिये पकोड़े बना न वास्ते ते रखे दी न वास्ते न न वास्ते न थे तेल पहले हम गरम होनुआ रख्या होया है ते जो दो छंगी तरा गरम हो जाएगा गास दी अपप पाण लूँगे इकवरी सिंउ करांगे फिर नालन प्लेम थेट कर देभाए ने अपप फ्राइए करांगे ते हाथ दियां और न बढ़ा नाने बढ़ा चाड़े तले वाली यानिके फ्लाइट होगे जड़ी गैरीजी प्लाइट होँ दिये ओ नाले ओ ते बास थोड़े थोड़े कारके आपाई जामांगे ते जड़ी फ्लेम है ना अनुष्ट्रे शिमी रखा गे क्योंकि मीडियम गरम तेल भी ची आपा तुसी आप्पे उलटदे पुलटदे पाए ने हाना क्योंकि आपमाई जड़ा बैटर है ना यू बहुत अच्छी तरह फैटे आए ते देविच ना मैं कोई इनो पाया ना कोई सोड़ा ते ना ही कोई बेकिंग पाउडर फेर वी देखो किन्ने वदिया फुल्ले फुल्ले गोल मटोल जे पोकोड़े बन के त्यार हो रहे हैने हाना अए देखो फ्राई होंदे हुंदे आपके ही मुड़ी तूड़ी जा रहे ने आधेखो उलटदे-प्लटदे पहे दे बस एसे तरह ही ना ओईल नू चलांदे होए हिया हौली-हौली एनना हुली पलटदे होए च कोशी शाहिए करें जिमें में तंदस्या कि एक ता कड़ाई चोड़े तले दी लियो है ना चप्टी वाली ते जड़े आपकोड़े वीच पाने ना पॉइल इना ते वीच गैप रखें बहुत सारे कठे ना पायों जिमें मैं रखें विरले विरले जे क्योंकि इना जड़ा पेस्ट आप पजड़ाय ता मेटीरियल बनाया है बैटर काफी सॉफ्ट होंता है ते इसकर कि जड़े बहुत सारे बाद वांगे ना ते आप पस वीच चिपक जानगे ते फिर पल्टा लगे तुटनगे तो ना विच फिर तेल परेगा इसकर के थोड़े थोड़े पायो बाकी दे दूसरे तीसरे चौथे प्रागजे विचे फ्राई कार लेओ ते थे मैं दूसरा प्राग्गा भी और इलदे वीच पा देता है ते ऐसा ना विरले विरले पायो ना क्टे जेना कार लेओ ठीक है ते बस घैस दी फ्लेम नूँ सेट कर दे हो है ब्राउन जया क अल लबंगे ते एलो जी चाह ना खान वाला हलका फुलका नाश्ता यानि के चॉला दे कुरकुरे पकोड़े बनके त्यार ने इनना अपनी मन पसंद जटनी नल खाओ ये गरम गरम चाह नल खाओ तो नू बहुत ही स्वाद लगेंगे